Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो गाइज़ ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर 19 है। अगर अभी तक आप लोगों ने इस सीरीज़ के प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं तो पहले आप वो देख लीजिए, सो that आपको कहानी अच्छे से ही समझ में आए। साथ ही दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी किया कीजिए। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था, एक तो शिनचाई वैसे ही लिशन से नाराज़ थी, ऊपर से लिशन उसके मॉम डैड की भी क्लास लगा देता है उसी के सामने। अब शिनचाई काफ़ी गुस्से में वापस महल की तरफ आ रही थी। लीशन उससे कहता है हमें बात करने की ज़रूरत है। शिनचाई कहती है तुमने मेरे मॉम डैड से ऐसे बात की कैसे, तुम अपने आप को समझते क्या हो। लीशन बोलता है तो क्या मैं तुम्हें वहाँ खड़े हुए सुनते रहता कि तुम महल छोड़ के जाना चाहती हो। शिनचाई बोलती है हाँ वो महल छोड़ के जाना चाहती है, पर लीशन बोलता है कि उसे उसकी ज़रूरत है, वो नहीं जा सकती। शिनचाई को होप मिलती है, पर लीशन बोलता है वो दोबारा से क्राउन प्रिंस बनना चाहता है और अब वो क्राउन प्रिंस की ड्यूटी को निभाएगा, इसलिए उसे भी कोई चाहिए जो कैमरे के आगे स्माइल करे। शिनचाई हंस के बोलती है तुम्हें क्राउन प्रिंसेस की ज़रूरत है, तुम्हें मेरी ज़रूरत नहीं है। लीशन बोलता है बात दोनों सेम ही तो है। शिनचाई बोलती है पर उसे एक ऐसी जगह की ज़रूरत है जहाँ वो सांस ले सकती है, यहाँ उसका दम घुटता है। लीशन बोलता है तुम्हें क्या लगता है डिवोर्स लेने से सब कुछ ठीक हो जाएगा? सबसे ज़्यादा अगर कोई सफ़र करेगा तो वो तुम्हारी फैमिली होगी शिनचाई। शिनचाई गुस्से में अंदर चल जाती है तो लीशन कहता है मुझे छोड़ के मत जाओ यहाँ पे अकेला। अब फिर लीशन का कॉल आता है कि मिन्यूरी आज देश छोड़ के जा रही है। वो शिनचाई के पास जाके कहता है मिन्यूरी को एयरपोर्ट छोड़ने चलोगी तुम मेरे साथ? शिनचाई बोलती है तुम्हें अकेले जाना चाहिए, मैं इसलिए कह रही हूँ कि तुम दोनों ने स्पेशल बॉन्ड शेयर किया है और मैं तुम्हारे बीच में नहीं आना चाहती और मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तो तुम जा सकते हो। वहीं एयरपोर्ट पे मिन्यूरी को उसके बाकी दोस्त छोड़ने के लिए आए थे तो वहाँ पे लीशन भी आ जाता है। लीशन और मिन्यूरी अकेले में थोड़ी बात करते हैं और फिर फाइनली मिन्यूरी इनके पास से चली जाती है। तो वहीं अब शिनचाई हेयोंग के पास थी और आज हेयोंग शिनचाई के कान भर रही थी। पहले तो वो थैंक यू कहती है शिनचाई का कि उसने यूल का नाम किसी को नहीं बताया कि उस दिन यूल उसके साथ था। अब वो शिनचाई के कान भरने लगी थी कि तुम्हें यहाँ पे सफोकेटेड फील होता होगा। वो उसे डिवोर्स लेने के लिए भड़का रही थी। इतनी देर में वहाँ पे यूल आ जाता है। फिर शिनचाई बोलती है कि वो तो बस क्वीन मदर से मिलने के लिए आई थी। शिनचाई वहाँ से चली जाती है तो यूल बोलता है उसकी मॉम से कि अब आप क्या कर रही थी। उसकी मॉम बोलती है मैं तो सिर्फ तुम्हारी हेल्प कर रही थी। वहीं अब यूल शिनचाई के पीछे पीछे उसके महल तक पहुँच गया था। उसे कहता है शिनचाई तुम इंटरव्यू में क्या बोलोगी, तुमने सोचा? शिनचाई बोलती है उसने नहीं सोचा है। यहाँ पे यूल बोलता है ये आखिरी मौका है तुम्हारा डिवोर्स मांगने का। शिनचाई बोलती है अगर उसने डिवोर्स मांगा तो शिन को बहुत सारी तकलीफें सहनी पड़ेंगी। यूल उसे समझाने लगता है अगर तुम यहाँ रही तो तकलीफें तुम्हारे लिए और ज़्यादा बढ़ जाएंगी। शिनचाई जब बोलती है तो क्या मुझे इंटरव्यू में डिवोर्स की बात करनी चाहिए, तो पीछे से ली शिन इनकी बात सुननी स्टार्ट कर देता है। यूल बोलता है हाँ इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है। शिनचाई बोलती है तो मैं सोचूंगी। लीशन को ये सुन के बहुत बड़ा झटका लगता है। अब नेक्स्ट डे इंटरव्यू से पहले शिनचाई बहुत परेशान थी कि उसे क्या करना चाहिए। इतने में उसे यूल का कॉल आता है। वो साइड में कॉल रिसीव करके उससे बात कर रही थी। यूल उसे समझा रहा था कि तुमने अगर अभी डिवोर्स के बारे में बात नहीं की तो तुम कभी भी महल से फ्री नहीं हो पाओगी। शिनचाई का बिल्कुल मन नहीं था, लेकिन वो फिर भी इस बारे में ही सोच रही थी।
इतनी देर में लीशन आता है, उसका फ़ोन ले लेता है और कहता है मुझे लगा था कि तू ही होगा, तो तू अब मेरी वाइफ को भड़काना बंद कर। लीशन शिनचाई को रोक के कहता है अगर तुम्हें यही चाहिए तो मैं तुम्हारी ये विश पूरी करूँगा, बट प्लीज़ आज कुछ भी मत कहना। शिनचाई बोलती है क्या तुम्हें पहले से ही पता है। अब इंटरव्यू स्टार्ट हो गया था और सारी चीज़ें अच्छे से जा रही थी। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है दोनों से, आपकी अरेंज मैरिज है तो आप दोनों एक दूसरे के लिए क्या फील करते हैं। शिनचाई मन ही मन सोच रही थी क्या इस समय उसे डिवोर्स की बात करनी चाहिए, लेकिन इतनी देर में लीशन बोल देता है कि मैं इससे बहुत प्यार करता हूँ। ये सुन के शिनचाई हैरान थी। वहीं घर पे सब इनका इंटरव्यू देख रहे थे और वो काफ़ी खुश थे कि सारी चीज़ें अब सही हो रही हैं। यहाँ पे अच्छा खासा इंटरव्यू खत्म हो रहा था कि शिनचाई रोकती है कि मुझे कुछ कहना है। शिनचाई कहती है कि वो डिवोर्स के बारे में ही सोच रही है। अब इस सब के बाद बेचारे लीशन को बात संभालनी पड़ती है। वो कहता है हाँ हमने डिवोर्स के बारे में सोचा था। अब वो शिनचाई का हाथ पकड़ लेता है क्योंकि शिनचाई घबरा रही थी। उसके बाद लीशन बोलता है हमने ये डिसाइड किया था कि हम ये वाली बात यहाँ नहीं बताएंगे, पर क्राउन प्रिंसेस इतनी ज़्यादा सिंपल और ऑनेस्ट हैं कि उन्होंने ये वाली बात यहाँ पे बता दी। अब रिपोर्टर के पूछने पे ही लीशन सारी सच्चाई ही बताता है कि मैरिज अरेंज मैरिज थी। पहले तो वो शिनचाई से शादी भी नहीं करना चाह रहा था, उसने अपने प्यार को प्रपोज भी किया था जो कि आप लोगों ने न्यूज़ में ऑलरेडी देखा होगा। उसने मुझे रिजेक्ट कर दिया और मैंने क्राउन प्रिंसेस से शादी करने के लिए हाँ कह दिया। शुरुआत में बहुत मुश्किलें हुई, पर क्राउन प्रिंसेस ने अपनी जगह मेरे दिल में बना ली और आज मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ, बहुत ज़्यादा। लीशन ने अपने प्यार का इजहार रियलिटी में किया था और उसकी ये सारी बातें सुन करके काफ़ी लोग इमोशनल हो गए थे। लीशन ने अभी तो यहाँ पे बात संभाल ली थी, लेकिन घर में इस बात से बहुत हंगामा हो जाता है। किंग काफ़ी गुस्सा थे कि डिवोर्स की बात निकली भी कैसे। सिर्फ किंग ही नहीं बाकी लोग भी काफ़ी हैरान थे। वहीं इंटरव्यू खत्म होने के बाद लीशन और शिनचाई कार में बैठ जाते हैं। शिनचाई सोच रही थी क्या लीशन ने ये सब कुछ सच बोला था या ये भी एक झूठ था। अब कार में लीशन शिनचाई का हाथ छोड़ देता है। शिनचाई उससे बात करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन लीशन उससे कहता है तुम अपना मुंह बंद करो। अब उन्हें ऑफिसर कॉन्ग का वीडियो मैसेज आता है कि राजा आपको तुरंत महल बुला रहे हैं। अब आगे राजा इन लोगों की क्लास लगा रहे थे कि आप लोगों ने ऐसे कहा भी कैसे। वो लीशन की ज्यादा डांट लगा रहे थे और शिनचाई की भी। शिनचाई कह रही थी उसके मुंह से ये सब कुछ गलती से निकल गया है। अब राजा लीशन से पूछ रहे थे ये क्यों हुआ। लीशन कहता है गलती तो आप लोगों की है, जब ये क्वालिफाइड ही नहीं थी क्राउन प्रिंसेस बनने के लिए तो आप लोगों ने इसे क्राउन प्रिंसेस बनाया कैसे। यहाँ पे राजा और रानी लीशन को डांटने लगे थे, लेकिन लीशन बोलता है आप इसकी ट्रेनिंग को बढ़वाइए और मुझे जो कहना था वो मैंने कह दिया है। अब लीशन वहाँ से जाने लगता है और शिनचाई को भी वहाँ से ले जाता है। अब आगे शिनचाई लीशन से आके कहती है तुमने बड़ों से ऐसे क्यों कहा, हमें उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए थी। लीशन बोलता है अगर मैं वो नहीं कहता तो जन्मों माफ़ी मांगता रहता, पर कोई असर नहीं पड़ता। शिनचाई बोलती है जब कोई बड़ा नाराज़ होता है तो माफ़ी मांगनी चाहिए। लीशन बोलता है मुझे लगता है इस समय तो तुम्हें मुझसे मांगनी चाहिए। वो शिनचाई से कहता है आज तक मैंने कभी भी इतना शर्मिंदा अपने आप को महसूस नहीं किया जितना मैं आज था। मैंने तुमसे कहा था कि अगर तुम्हें यही चाहिए तो तुम आज के लिए रुक जाओ, लेकिन तुमने मेरे पर ट्रस्ट नहीं किया। शिनचाई बोलती है उसे नहीं पता ये सब कुछ कैसे हुआ, पर उसने ये सब कुछ इसलिए किया क्योंकि उसे नहीं पता था कि वो यहाँ पे रह पाएगी और लीशन भी उसे प्यार करता है या नहीं। लीशन बोलता है तुमने तो मेरी फीलिंग्स की भी कदर नहीं की। शिनचाई बोलती है क्योंकि मुझे नहीं पता था कि तुम सच बोल रहे हो या ये भी सब कुछ एक झूठ था।
लीशन उसे पकड़ के कहता है, ज़िंदगी में पहली बार मैंने सच बोला था, अपने प्यार का इजहार किया था, एक मैन की तरह, एक क्राउन प्रिंस की तरह नहीं, और तुमने मेरे प्यार को लात मार दी। शिनचाई बोलती है, ऐसा नहीं है। लीशन कहता है, मुझे नहीं पता कब तुमने मेरे दिल के अंदर जगह बना ली, तुमने मुझे पूरा ऊपर से नीचे तक हिला के रख दिया, तुम मेरे दिल का एक हिस्सा लेके चली गई हो, अब तुम नहीं होती हो तो मैं तुम्हें मिस करता हूँ, कोई परेशानी होती है तो तुम्हें ढूंढता हूँ। अरे तुमने मुझे पागलों की तरह हंसना सिखाया, एक पागल बना के अब तुम कहती हो कि तुम्हें डिवोर्स चाहिए। इस चीज़ को ध्यान से सुनो, धोखा मैंने तुम्हें नहीं दिया है, तुमने मुझे दिया है। लीशन चला जाता है, पर शिनचाई वहीं बैठ के काफ़ी ज़्यादा रोती है। तो वहीं दूसरी तरफ रानी राजा को समझा रही थी कि लीशन को वो माफ़ कर दें, लीशन की इसमें कोई गलती नहीं है। पर राजा तो बिल्कुल लीशन के खिलाफ हो गए थे। वो कहते हैं कि आप रॉयल प्रिंस यूल को देखिए, उनके अंदर ये सारी क्वालिटीज़ हैं, वो किंग बन सकते हैं। अब क्वीन गुस्से में आके बोलती हैं, आप ये सब कुछ हेयोंग की वजह से बोल रहे हैं ना? राजा उन्हें शांत कराने की कोशिश करते हैं, पर रानी बोलती हैं, आप जैसा सोच रहे हैं वैसा तो मैं होने नहीं दूंगी, ये गद्दी मेरे बेटे की है और उसे ही मिलेगी। तो वहीं शिनचाई के घर पे उसके पेरेंट्स बात कर रहे थे कि शिनचाई ने डिवोर्स की बात क्यों की। अब उन्हें डर लगने लगता है कि कहीं शिनचाई को डिस्पोज ही ना कर दिया जाए। दूसरी तरफ शिनचाई की फ्रेंड्स भी यही बात कर रही थी कि इस समय शिनचाई के ऊपर बहुत मुसीबतें आई हुई हैं। तो वहीं लीशन के फ्रेंड्स यहाँ पे शूट कर रहे थे, शिनचाई की टुडली फ्रेंड उनका मदद करा रही थी। तो वहीं जैंग को फिर से चश्मिश दिख जाती है, वो तो सब छोड़ के चश्मिश के पास फिर से पहुंच जाता है। तो वहीं प्रिंसेस हेयोंग वो अपने सीक्रेट एजेंट से कह रही थी कि किसी को भी नहीं पता चलना चाहिए उस रात यूल था शिनचाई के साथ। तो वो सीक्रेट पर्सन इन्हें सलाह देता है कि अगर क्राउन प्रिंसेस को किंग ने माफ़ कर दिया तो ये मैटर दोबारा उठेगा ही नहीं। तो हेयोंग सोचती है कि हाँ, मुझे उस लड़की को यूज़ करना चाहिए। वहीं आगे शिनचाई लीशन से माफ़ी मांग रही थी, लेकिन लीशन उसे इग्नोर करके जा रहा था। शिनचाई कहती है, तुमने कहा तुम मुझसे प्यार करते हो, तो क्या तुम मुझे समझ नहीं सकते और माफ़ नहीं कर सकते? क्या मेरा माफ़ी मांगना काफ़ी नहीं है? लीशन वहाँ से चला जाता है। शिनचाई वहीं रोती रहती है। अब लीशन शिनचाई की पिक्चर्स देख के काफ़ी ज़्यादा इमोशनल था। तो वहीं शिनचाई भी लीशन के डमी से बात कर रही थी। वो कह रही थी कि मैं अपने बारे में शुरुआत से इतना सोच रही थी कि मैंने तुम्हारे बारे में सोचा ही नहीं कि तुम कितना लोनली फील करते हो। वो लीशन से माफ़ी मांग रही थी। राजा को अभी भी शिनचाई के ऊपर शक था। वो रानी से कह रहे थे। रानी बोलती है, उन चोरों ने अपनी स्टोरी बदल दी है, इसका मतलब क्राउन प्रिंसेस सही बोल रही हैं। फिर वो राजा से बोलती हैं कि आप मुझसे प्यार करते हैं। रानी बोलती हैं, आज जिस तरीके से मेरे बेटे ने अपनी वाइफ को सबके सामने कहा कि वो उससे प्यार करता है, मैं तो उससे जेलस होने लगी हूँ, क्योंकि मैं आपके प्यार के लिए बीस साल से तरस रही हूँ, लेकिन कभी मुझे वो प्यार नहीं मिला। खैर राजा तो कुछ भी नहीं बोलते हैं। अगले दिन रानी पहुंच जाती है शिनचाई के पास, क्योंकि न्यूज़पेपर में शिनचाई के डिवोर्स की ही बातें चल रही थी। उसके बाद वो शिनचाई से बोलती हैं, देखो मुझे पता है रॉयल प्रिंस यूल तुम्हारे बारे में क्या फील करते हैं, अब तुम बताओ कि तुम उनके बारे में क्या फील करती हो। शिनचाई बोलती है कि वो मेरा एक फ्रेंड है, बस उससे बढ़कर कुछ नहीं। अब इस सब के बाद शिनचाई को क्वीन मदर का बुलावा आया था। वो वहाँ पहुँच जाती है तो हेयोंग उससे बोलती है कि अभी तो तुम बहुत मुसीबत में होगी। वो उसको सांत्वना देने लगती है, साथ में कहती है कि माफ़ी मांगना तो बहुत बड़ी बात होगी यहाँ पे, शिनचाई बोलती है, पर वो माफ़ी मांगना चाहती है, वो कैसे मांगेगी? यहाँ पे हे योंग उसे एक पुराने ज़माने का तरीका बताती है किंग से माफ़ी मांगने का। वहीं आगे रानी राजा को दवाई दे रही थी। इतनी देर में लीशन वहाँ पहुँचता है। आज लीशन को राजा के साथ कल्चरल मीटिंग में जाना था, लेकिन राजा मना कर देते हैं लीशन को अपने साथ ले जाने के लिए। रानी कहती हैं, ये आप क्या बात कर रहे हैं? लीशन भी बोलता है, अगर ये नहीं ले जाना चाहते तो मुझे भी नहीं जाना है। इतनी देर में वहाँ पे यूल पहुँच जाता है। राजा यूल को अपने साथ ले जाने वाले थे। ये सुन के तो रानी को और गुस्सा आने लगता है। तो वहीं यूल पहुंचते ही काम की बात करने लगता है और उसके ऑफिसर किम भी यूल की तारीफ करने लगते हैं। राजा को तो यूल के बारे में सुन के और ज़्यादा गर्व होने लगता है। तो वहीं रानी और ज़्यादा जेलस हो रही थी। राजा यूल के साथ बाहर निकलते हैं तो वहीं शिनचाई बैठी हुई थी माफ़ी मांगने के लिए। शिनचाई घुटनों के बल बैठी थी बिना कुछ खाए पिए। जब तक राजा माफ़ नहीं करेंगे वो वहाँ से नहीं उठने वाली है। यहाँ पे शिनचाई उनसे माफ़ी मांग रही थी, लेकिन राजा उससे बहुत गुस्से में थे। वो उससे सिर्फ ये चीज़ पूछ रहे थे कि उस रात आप किसके साथ थी और क्या उसी की वजह से आप डिवोर्स मांगना चाह रही हैं। यहाँ पे शिनचाई यूल का नाम बिल्कुल भी नहीं बताती। राजा गुस्से में वहाँ से चले जाते हैं और यूल शिनचाई की हालत देख के बहुत ज़्यादा गिल्टी फील कर रहा था। उनके जाने के बाद लीशन शिनचाई से कहता है, चलो यहाँ से। लेकिन शिनचाई बोलती है, जब तक उसे माफ़ी नहीं मिलती वो यहाँ से नहीं जाएगी। लीशन कहता है, तुम कितनी बकवास कर लो, तुम्हें कोई माफ़ी यहाँ पे नहीं मिलने वाली है। शिनचाई बोलती है, नहीं वो सिंसियरली मांगेगी तो माफ़ी मिलेगी। वो लीशन से कहती है, तुम मुझे अकेला छोड़ दो और जाओ यहाँ से। लीशन को गुस्सा आता है, कहता है ठीक है फिर तुम रहो यहाँ पे। वहीं लीशन अब काफ़ी परेशान था क्योंकि उसके फादर उसकी जगह यूल को चूज़ कर रहे थे हर जगह पे। वो ऑफिसर कॉन्ग से कहता है, इस लाइब्रेरी के अंदर चौदह साल पहले क्या था? उनसे कहता है, उसने क्वीन मदर और किंग के लव लेटर पढ़े हैं। वो कहते हैं, आप तो यहाँ काफ़ी समय से काम कर रहे हैं, कि ये सब कुछ सच है? ऑफिसर कॉन्ग कुछ नहीं बोलते हैं। लीशन कहता है, भला मुझे ही ऐसी किस्मत क्यों मिली है? वो रोने लगता है। वहीं दूसरी तरफ शिनचाई वो अनशन पे अभी भी बैठी हुई थी, वहाँ से उठने का नाम नहीं ले रही थी। दूसरी तरफ यूल वो मीटिंग में अच्छे तरीके से प्रेजेंटेशन तो देता है, लेकिन उसके बाद वो भी जाकर के शिनचाई के बारे में पूछ रहा था अपनी नैनी से। तो वहीं यूल की सारी हरकतों के पीछे उसकी मॉम का सीक्रेट एजेंट लगा हुआ था। तो वहीं लीशन वो फुल तरीके से बोर हो रहा था, ना उसके पास शिनचाई थी ना उसके डैड उसे साथ में मीटिंग में लेके गए थे। वो अकेला महसूस कर रहा था। दादी आती हैं शिनचाई को समझाने के लिए कि तुम उठ जाओ, इस तरीके से माफ़ी मत मांगो, ये बहुत कठिन तरीका है। शिनचाई से कह रही थी, राजा तुमसे नाराज़ इसलिए हैं क्योंकि तुम उन्हें नहीं बता रही हो तुम उस रात किसके साथ थी। अगर तुम बता दोगी तो ये मैटर यहीं सॉल्व हो जाएगा। शिनचाई शांत रहती है। दादी कहती है, मुझे पता है ज़रूर तुम्हारा कोई रीज़न होगा जिस वजह से नहीं बता रही हो तुम। तो वहीं दूसरी तरफ यूल राजा से कह रहा था कि वो शिनचाई को माफ़ कर दे प्लीज़। राजा कहते हैं, ये तुम्हारा मैटर नहीं है तो तुम बाहर ही रहो इससे। शिनचाई ऐसी बैठी हुई थी। राजा रानी फिर से वहाँ से जाते हैं तो शिनचाई माफ़ी मांगती है। राजा बोलते हैं, क्राउन प्रिंस नहीं है क्या क्राउन प्रिंसेस के पास? शिनचाई माफ़ी मांग रही थी तो राजा बोलते हैं कि तुम मुझे एक हार्टलेस पर्सन मत बनाओ, जो तुमने किया है वो इस चीज़ से इरेज नहीं हो सकता। वो आगे जाने लगते हैं तो शिनचाई बोलती है कि आप प्लीज़ क्राउन प्रिंस को थोड़ा नहीं समझ सकते हैं। वो उन्हें बताने लगती है कि क्राउन प्रिंस कितना प्यार करते हैं किंग से।
आपने जो उन्हें पेन दिया था उन्होंने अभी तक संभाल के रखा है, उसे यूज़ नहीं करते कि कहीं वो ख़त्म ना हो जाए। वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, तो प्लीज़ आप भी उन्हें प्यार कीजिए। तो यहाँ पर राजा बोलते हैं, क्या तुम्हें लगता है मैं उससे प्यार नहीं करता हूँ? हर पेरेंट्स अपने बच्चों से प्यार करते हैं, बस उन्हें डांटना भी ज़रूरी होता है ताकि वो सही काम करें। राजा चले जाते हैं और शिनचाई रोती ही रह जाती है। खैर इसी के साथ हमारी ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।